हेलो दोस्तों, आज मैं आप सबके सामने किसी की लाइफ की ट्रू स्टोरी बताने जा रही हूँ। हमने अक्सर देखा है टीवी में कि परदेसों में कोई किसी का साथ नहीं देता। और मैं एक लड़की, एक लेडी जिनके साथ पिछले दो महीने से बात कर रही हूँ, वो बहुत ही सीरियस मेंटल प्रॉब्लम में चल रही है। ना उसे नींद आती है, ना उसकी हेल्थ ठीक रहती है। उसे ऐसा लगता है कि उसकी दुनिया ही लुट गई। इतने बड़े जहान के होते हुए भी उसे कुछ समझ नहीं आता। जब मेरी उससे सबसे पहले बार बात हुई तो बिल्कुल खामोश थी। उसकी आंखों में कुछ चमक नहीं थी। ज़िंदगी से हार चुकी थी वो। मैंने उसे प्रॉमिस किया कि मैं उसे सपोर्ट करूंगी, मैं उसका साथ दूंगी। तो धीरे धीरे उसने मुझे अपनी स्टोरी बतानी शुरू की। उसका नाम बानी है। बानी एक बहुत ही मीडियम क्लास फैमिली में पैदा हुई। उसके फादर जो थे गवर्नमेंट एम्प्लॉय थे। तीन बहनें थी और उसके फादर जो है बानी को उसकी ग्रैंड मदर के पास छोड़ के उसके बाकी दो सिस्टर्स को लेके ट्रांसफ़र हुई और वहाँ चले गए। उनकी दोनों बाकी सिस्टर्स की बहुत अच्छे से एजुकेशन हुई, पर बानी की एजुकेशन गांव में हुई। बानी को अपनी माँ से बहुत ज़्यादा प्यार था, पर ये बात समझ के कि उसके फादर ये कहते थे कि हम पूरे बच्चों की एजुकेशन अफोर्ड नहीं कर सकते, तो बानी को अपनी ग्रैंड मदर के पास ही रहना था। और बानी की बेसिक एजुकेशन एक गवर्नमेंट स्कूल में हुई उसकी ग्रैंड मदर के पास। पर बानी पढ़ाई में बहुत ही होशियार थी। उसे हर चीज़ में फर्स्ट प्राइज़ मिलता था। वो खेल कूद में बहुत आगे थी, हर चीज़ में आगे थी। पर ग्रैंड मदर के पास रहते हुए उसके बहुत सारे कंपटीटर थे, क्योंकि उसके रिश्तेदारों को ये पसंद नहीं था कि वो ग्रैंड मदर के पास रहे। तो सब लोग उसे बहुत ही नीच नज़रों से देखते थे, क्योंकि उसकी ग्रैंड मदर को पेंशन मिलती थी और वो पूरी पेंशन जो है बानी के ऊपर लगा देती थी, तो बानी सबकी आंखों में चुभती थी। इस तरफ बानी का बचपन इतना अच्छा था, वो इतनी एक्टिव, इतनी होशियार थी कि सभी बच्चों की आंखों का तारा थी। और वो इतनी शरारती थी कि सारे गांव के लोग उससे परेशान रहते थे, पर उसके साथ खुश रहते थे।
धीरे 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 बानी बड़ी होती गई और उसकी ग्रैंड मदर बहुत बुज़ुर्ग हो गई और एक टाइम आया कि बानी को रख नहीं सकी और बानी को अपने माँ बाप के पास वापस जाना पड़ा। जब बानी अपने माँ बाप के पास वापस गई तो उसे माँ बाप का प्यार कभी नहीं मिला, क्योंकि उसकी परवरिश गाँव में हुई थी, शहर में नहीं हुई थी। उसके बाकी बहनें शहर के कॉन्वेंट स्कूलों में पढ़ी थी और बानी गाँव के एक छोटे से स्कूल में पढ़ी थी और बानी को अपना सारा काम करने की खुद आदत थी। बानी कभी भी अपने पेरेंट्स के ऊपर बोझ नहीं बनना चाहती थी। बानी के साथ सबसे बड़ी प्रॉब्लम तब हुई जब गाँव के छोटे से स्कूल से निकाल के बानी को इंग्लिश मीडियम कॉन्वेंट स्कूल में डाला गया। तो बानी को कोई बात समझ नहीं आती थी, उसे इंग्लिश बिल्कुल नहीं आती थी और वो ये बात, उसकी इस बात को घर में कोई नहीं समझ सकता था। उसकी माँ इतनी एजुकेटेड नहीं थी। उसके फादर जब उसे पढ़ाते तो उसे बहुत मार पड़ती और बानी को इस बात की समझ ही नहीं आती कि मुझे मार किस बात के लिए पड़ रही है। इसीलिए बानी का मन अपने माँ बाप के पास नहीं लगता था। वो हर बात, हर बार अपने ग्रैंड मदर को याद करती और उसके दिमाग में माँ बाप की जगह उसकी ग्रैंड मदर ग्रैंड मदर बस चुकी थी। उसके दूसरे सिस्टर्स के साथ भी उसकी इतनी ज़्यादा क्लोजता नहीं हुई क्योंकि बीच में बहुत बड़ा गैप था। गाँव में पली बड़ी बानी शहर के माहौल को सूट नहीं हो रही थी। धीरे धीरे करते करते बानी की पढ़ाई पूरी होती रही और एक दिन बानी की शादी हो गई। बानी शादी करके अपने ससुराल में गई। शादी से पहले जिन घर में शादी होने वाली थी, दहेज की कोई भी डिमांड नहीं थी। जैसे ही शादी की तारीख फिक्स हुई, दहेज की एक लंबी चौड़ी लिस्ट आ गई और बानी ने अपने फादर से कहा कि दहेज नहीं दे सकते तो मेरी शादी मत करो, क्योंकि मेरी दूसरी बहनें भी हैं, उनकी भी स्टडी होगी, उनके भी करियर होगा, उनकी भी शादियां होगी और आपको रिटायरमेंट में जो पैसा मिला है आप अगर शादी में लगा दोगे तो आप अपने फ्यूचर के लिए क्या रखोगे। बानी बहुत ही समझदार, बहुत ही सुजड़ और बहुत ही हिम्मत वाली लड़की थी। किसी तरीके से नॉर्मली शादी हो गई, पर ससुराल वालों की दहेज की जो डिमांड थी उसने बानी के गुणों को कभी भी ऊपर नहीं आने दिया। बानी बहुत प्यार करती थी अपने ससुराल वालों से, पर जो दहेज की मांग में की गई कार और जो चीज़ें उन्होंने लिस्ट में लिखी थी वो ना होने की वजह से बानी को कभी सत्कार, कभी प्यार नहीं मिला। बानी का जो पति था वो बहुत ही ज़्यादा अपने माँ बाप की कंट्रोल में था। उसे ये समझ ही नहीं थी कि मेरी ज़िंदगी किसी के साथ जुड़ चुकी है और इसका डिसीज़न लेना भी मेरा हक है, पर उसने अपनी ज़िंदगी के हर डिसीज़न अपने पेरेंट्स पे छोड़ दिए और उसके पेरेंट्स ने उस लड़की के साथ, बानी के साथ बहुत ही बेकार बिहेव किया। बानी को शादी होते ही फिट्स का अटैक होने लग गए। वो प्रेग्नेंट हो गई। मुझे हिम्मत भी नहीं हो रही कि मैं आपको ये सब कैसे बताऊं। जैसे उसने मुझे बताया, उसकी आंखों में सिर्फ आंसू थे, पर मुझे इस बात की खुशी है कि उसने आंसू निकाले और किसी तरीके से बानी को घर से निकालने की कोशिशें शुरू हो गई। बानी को दहेज की मांग दे के अपने मायके में भेजा जाता, पर बानी बहुत समझदार थी। उसे पता था कि मेरा फादर मुझे और दहेज नहीं दे सकता, तो वो कुछ भी नहीं मांगती और थोड़े दिनों में पेरेंट्स उसे वापस छोड़ आते। ऐसे करते करते बानी के ऊपर अत्याचार बढ़ते गए। बानी की हर बात पे उसके ससुराल वाले, उसकी सास और ससुर बहुत परेशान करने लगे, क्योंकि उसका जो पति था वो अपने माँ बाप के सामने कुछ नहीं बोल सकता था, वो उन्हें बहुत रिस्पेक्ट करता था। ऐसे करते करते जब बानी के दो बच्चे हो गए और उसके पति को अब भी ये चीज़ का एहसास नहीं हुआ कि मेरा परिवार क्या है। छोटी छोटी चीज़ों की ज़रूरतों के लिए वो बानी को परेशान करने लगा, क्योंकि उसका कोई लक्ष्य नहीं था। उसे ये पता नहीं था कि मुझे लाइफ में क्या करना है। और ससुराल वालों के बानी के ऊपर अत्याचार बढ़ने लगे, मेंटली टॉर्चर शुरू हो गया। जब बानी उनको कुछ कहती तो दहेज की बात करके या कुछ और बातें करके उसे चुप करा दिया जाता, उसके माँ बाप की बहुत ज़्यादा इंसल्ट की जाती। बानी अंदर ही अंदर घुटती गई, घुटती गई, पर उसे एक चीज़ का विचार था कि मेरे माँ बाप ये मैं शादी नहीं करना चाहते थे, मैंने ये शादी की है तो मुझे किसी भी तरीके से ये शादी को निभाना है, और वो कोशिश करती रही। एक दिन ऐसा आया कि अपनी बेसिक ज़रूरतों को पूरा करने के लिए बानी के पति को बाहर जाना पड़ा। जैसे ही बानी का पति बाहर गया, उसके ससुराल वालों ने उसकी शादी के सारे सबूत मिटा दिए, शादी की सारी फोटोएं फाड़ दी। अब बानी के पास कोई प्रूफ नहीं था कि उसका पति उसका पति है। बानी के पास दो बच्चे थे जो कि स्कूल में जाते थे, जिनकी फ़ीस पढ़नी, भरनी पड़ती थी, जिन्हें खाना देना पड़ता था, कपड़ा देना पड़ता था, पर उसके ससुराल वालों ने उसकी हर चीज़ की ज़िम्मेदारी उठाने से मना कर दिया। और बानी के सामने अब दो बच्चे थे और वहाँ जाते ही किसी वजह से उसके पति को जेल हो गई। उसका खर्चा उठाने वाला कोई भी नहीं था, ना उसके पति से उसकी बात होती। बानी को यही बताया जाता कि तेरे पति ने दूसरी शादी कर ली है, अगर वो कोई पैसा कमाएगा तो उसके ऊपर हमारा हक होगा, तेरा कोई हक नहीं होगा। बानी दबती गई दबती गई, उसने बहुत ही परिश्रम करना शुरू कर दिया। अपने बच्चों के खर्चे और अपने खर्चे उठाने के लिए उसने छोटी सी नौकरी करनी शुरू कर दी। और उस नौकरी को करते करते उसके माँ बाप ने उसकी मदद की और उसने नौकरी के साथ एक छोटा सा बिज़नेस शुरू कर लिया। वो बिज़नेस चल गया और उसने कपड़े सिलाई का काम शुरू कर दिया। तो उसमें धीरे धीरे उसे काफ़ी प्रॉफिट होने लगा। पर उसके ससुराल वाले फिर भी उसके पास आते तो उसे तंग करते, उसे टॉर्चर करते। कभी उसे अपने ससुराल वालों की सपोर्ट नहीं मिली। अगर उसके माँ बाप उसके पास आते तो उन्हें भी बहुत बेइज्जत होना पड़ता। बानी अपनी ज़िंदगी से बहुत परेशान हो चुकी थी। बानी इन ज़िंदगी की इस कश्मकश से लड़ रही थी और तभी उसे बीमारी शुरू हो गई, क्योंकि जब इंसान को बहुत ही परेशानी आती है और उसे कोई सुनने वाला नहीं होता और जिम्मेदारियाँ बहुत ज़्यादा होती हैं, समाज से लड़ नहीं सकता इंसान। एक जवान लड़की कहाँ जाए, क्या करे? और।